तो चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं और अब बारी है रेफरेंस टैब की। रेफरेंस टैब में जो सबसे पहली चीज़ हमारे सामने आती है वो होती है टेबल ऑफ कंटेंट। इसका यूज़ समझ लीजिए किस तरीके से किया जाता है। जैसे किताबों में आप इंडेक्स देखते हैं ना कि इस पेज पे क्या चीज़ है, उसी तरीके से ये काम होता है, बस ये थोड़ा सा एडवांस होता है। तो सबसे पहले कुछ कंटेंट मैं बना लेता हूँ ताकि आप इसका इस्तेमाल कर पाएँ। तो यहाँ पे मैं कुछ कंटेंट लेता हूँ, जैसा कि हमें पता है is equal to R A N D bracket ten comma ten अगर मैं करता हूँ तो एक लंबा चौड़ा पैराग्राफ मेरे सामने आ जाता है, जो कि आप देख रहे होंगे आ चुका है। इसी को मैं कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ। ये मेरा डॉक्यूमेंट तैयार हो गया है। कॉपी करने के लिए कंट्रोल सी, पेस्ट करने के लिए कंट्रोल we, ये बेसिक सी चीज़ है। और ये जूम इन जूम आउट जो आप देखते हो इस तरीके से मैं करता हूँ, वो कंट्रोल का बटन प्रेस करके माउस का जो स्क्रॉल वाला कर्सर है जो घूमता है उसको आप आगे की तरफ करेंगे जूम इन होगा और पीछे की तरफ करेंगे जूम आउट होगा। चलिए अब यहाँ पे मैं कुछ हेडिंग बना लेता हूँ। जैसे कि देखिए यहाँ पे सबसे पहली हेडिंग मैं बनाता हूँ कंप्यूटर की, और यहाँ पर मैं जाता हूँ और इसको लेवल वन की मैं कह देता हूँ हेडिंग है, ये लेवल वन हो गया। ठीक है, इसके बाद मैं नीचे की तरफ आता हूँ और यहाँ पे मैं एक और हेडिंग बनाता हूँ। मैं बना देता हूँ कंप्यूटर के अंदर मैं हार्डवेयर बना देता हूँ और इस हार्डवेयर को भी मैं हेडिंग का स्वरूप देता हूँ या इनपुट डिवाइस बना देता हूँ, इनपुट। ठीक है, अब इनपुट को भी मैं लेवल वन के तौर पे रख रहा हूँ। Level one, level two, level three क्या है अभी आसानी से आप समझ जाएंगे एक बार इसको बनाने के बाद। फिर इनपुट के बाद बारी आती है हमारे आउटपुट यूनिट की, तो मैं इसको सिर्फ आउटपुट रख रहा हूँ। एक सेकेंड, ठीक है, आउटपुट ये हो गया हमारा और इसको भी हेडिंग के तौर पे मैंने लेवल वन रख दिया। और एक और मैं मेमोरी के नाम का ले लेता हूँ ताकि एक और बन जाए। यहाँ पे चार चीज़ें हो गई हैं, मेमोरी हो गया। ठीक है, फॉन्ट साइज़ थोड़ा सा चाहें तो बढ़ा लीजिएगा, मैं तो बस आपको समझा रहा हूँ। अब यहाँ पे सबसे ऊपर की तरफ मैं गया और यहाँ पे मैंने कर्सर को रख दिया सबसे ऊपर की तरफ। इसको मैं थोड़ा सा नीचे लेता हूँ और सबसे ऊपर यहाँ पे मैंने अपना कर्सर रख दिया। अब यहाँ पे मैं Table of Contents में गया और यहाँ पे जाने के बाद मैंने पहला वाला जो ऑप्शन है ये सेलेक्ट कर लिया और ये देखिए ये मेरे सामने चीज़ें आ गई हैं कि कंप्यूटर वाली चीज़ एक नंबर पेज पे है, इनपुट वाली चीज़ तीन नंबर पे है, आउटपुट वाली चार और मेमोरी वाली छः नंबर पेज पे है। चाहें तो इस पे जाके कंट्रोल प्रेस करके किसी भी चीज़ को सिलेक्ट करेंगे तो वहाँ आप पहुँच जाएंगे। देख रहे हैं कि नहीं? जैसे मान लीजिए मुझे मेमोरी पे जाना है तो कंट्रोल प्रेस करूँगा और यहाँ पे मैं क्लिक कर दूंगा तो सीधे मेमोरी पे चला जाऊँगा। यहाँ तक तो बात रही। अब देखिए एक और चीज़, जैसे मान लीजिए मैं ऐड करना चाहता हूँ कोई हेडिंग मैं लेता हूँ, जैसे आउटपुट के अंदर मेरे पास हेडिंग है, आउटपुट डिवाइस हो सकती है प्रिंटर आपकी। अब प्रिंटर मैंने लिया, लेकिन ये हेडिंग नहीं है, ये आउटपुट के अंदर की हेडिंग है, मतलब सब हेडिंग है। तो इसको मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ पे गए और इसको लेवल टू की हेडिंग मैंने बना दिया, ठीक है। अब यहाँ पे हम गए टेबल में और यहाँ पर देख रहे हैं तो कोई चेंज नहीं है। क्यों? क्योंकि अभी हमने अपडेट टेबल नहीं की है। तो अपडेट टेबल पे मैं क्लिक करूँगा और यहाँ पे अपडेट इंटायर टेबल मैं क्लिक करूँगा और ओके कर दूंगा। देखिए आउटपुट के अंदर प्रिंटर आ गया। इसीलिए अरे इसी तरीके से आप इनपुट के अंदर भी बदलाव कर सकते हैं। इनपुट के अंदर मैं दो हेडिंग जोड़ता हूँ, एक मैं जोड़ देता हूँ इनपुट डिवाइस कोई होगी, माउस हो सकती है, इसको मैंने सेलेक्ट किया और इसको लेवल टू की हेडिंग मैंने बना दिया। और फिर माउस के बाद मैं सेलेक्ट कर सकता हूँ कोई और इनपुट डिवाइस, मैं जैसे कीबोर्ड सेलेक्ट कर देता हूँ और इसको भी मैं लेवल टू की हेडिंग बना देता हूँ। और यहाँ पे जैसे ही जाएंगे update table, update entire table पे क्लिक करेंगे और ओके कर देंगे तो इनपुट के अंदर भी दो सब हेडिंग देख रहे हैं। सब हेडिंग का मतलब क्या है, देखिए थोड़ी सी जगह छोड़ के बनाया है। अगर कोई नई हेडिंग मैं चेंज करता हूँ, जैसे यहाँ पे मैं एकदम नीचे जाता हूँ और मैं कोई नई हेडिंग जैसे इंटरनेट ले लेता हूँ, ठीक है, मैं ले लेता हूँ इंटरनेट। अब इसको मैंने सेलेक्ट किया और इसको मैं लेवल वन की हेडिंग बनाता हूँ और यहाँ पे मैं वापस से जाता हूँ और अपडेट टेबल करता हूँ, अपडेट इंटायर टेबल। तो देखिए ये जो इंटरनेट बना है ये आगे की तरफ है, इसमें कोई भी जगह छूटी नहीं है यहाँ पे, लेकिन जो लेवल टू की हेडिंग है उसमें जगह थोड़ी-थोड़ी छोड़ के बनाई गई है। इसी तरीके से जब आप सब हेडिंग के अंदर हेडिंग देते हैं, मान लीजिए आप प्रिंटर के अंदर हेडिंग देना चाहते हैं, जैसे प्रिंटर में मैं गया, ठीक है, और प्रिंटर के अंदर मैंने दिया इंकजेट प्रिंटर, ये प्रिंटर का टाइप होता है, इसको सेलेक्ट किया और इसको लेवल थ्री की मैं हेडिंग बना देता हूँ, लेवल थ्री मैंने बना दिया। एंड देन आफ्टर जब हम जाकर अपडेट टेबल करेंगे, यहाँ पे देखिए मैंने अपडेट टेबल किया तो देखिए आउटपुट के अंदर प्रिंटर आपका और प्रिंटर के अंदर आपका इंकजेट प्रिंटर आ गया है। ये चीज़ समझ में आ रही होगी। इसी तरीके से मान लीजिए आप हेडिंग में कोई बदलाव करना चाहते हैं, जैसे कंप्यूटर के अंदर, या देखिए मैंने इनपुट लिखा था, ठीक है, मैं लेकिन चाहता हूँ भाई यहाँ पे इनपुट डिवाइस हो जाए, तो मैंने यहाँ पे डिवाइस लिख दिया। आगे गए, डॉक्यूमेंट को सेव कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आपका बदलाव नहीं दिख रहा है इनपुट डिवाइस का। इसके लिए भी अपडेट टेबल पे क्लिक करके यहाँ पे आप अपडेट करेंगे तो ये देखिए डिवाइस जुड़ गई है। इसी तरीके से आउटपुट में डिवाइस कुछ भी करना हो अपडेट टेबल की सहायता से आप कर सकते हैं। तो ये टेबल ऑफ कंटेंट छोटी सी चीज़ है लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको आप समझ गए होंगे। कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।